नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि किस तरीके से आप KVS PRT का जो फॉर्म आया है 2022 का, उसको आप फिल कर सकते हैं। तो फॉर्म फिल करने के लिए सबसे पहले आपको आना है SARKARI RESULT की वेबसाइट पे, गूगल पे डालिएगा और आप सबसे पहले लिंक पे आ जाइएगा। तो आपके सामने कुछ ऐसा विंडो खुलेगा। तो सबसे इजी ऑप्शन यही है कि इस पे आइएगा तो आपके सामने यहाँ पर उनका जो लिंक है वो भी प्रोवाइड किया गया है, तो आप सीधे डायरेक्ट वहाँ से जा सकते हैं। ओके, तो सारी जो इन्फॉर्मेशन है यहाँ पर इस पेज पे भी दे रखी हुई है, आप यहाँ से फिल कर सकते हैं। फीस वगैरह ये सारी चीज़ें दे रखी हुई हैं। ओके, आप ये सब चीज़ें जो इन्फॉर्मेशन है आप ये इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। और अप्लाई ऑनलाइन वाले जो ये लिंक दिया है इस पे आप टीजीटी प्राइमरी टीचर पे आप क्लिक कीजिएगा तो आप कुछ ऐसे एक विंडो आपके सामने खुल के आएगा, ऐसा विंडो, ठीक है। तो क्योंकि आपने इससे पहले एप्लीकेशन फिल नहीं किया, आपका रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है, तो आपको आपके सामने एप्लीकेशन नंबर पासवर्ड है तो आप वो तो फिल नहीं कर सकते। न्यू रजिस्ट्रेशन है तो सबसे पहले आपको न्यू रजिस्ट्रेशन यानी कि इस ऑरेंज बटन पे क्लिक करना है ताकि आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकें। जिन्होंने पहले कर रखा तो एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड डाल के कंटिन्यू कर सकते हैं। न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करके आप सबसे पहले अपना न्यू रजिस्ट्रेशन करेंगे तो उसके लिए आपके सामने ऐसा विंडो खुलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन दे रखी हुई है कि फॉर्म कैसे फिल करना है, सारा इंस्ट्रक्शन दे रखा हुआ है, ठीक है। और फीस के भी रिगार्डिंग यहाँ पर चीज़ें दे रखी हुई हैं, इन्फॉर्मेशन कि कितना फीस आपको पे करना है। ओबीसी और जनरल इन दोनों ही कैटेगरीज के लिए फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ जो है वो निर्धारित किए गए हैं दोनों ही के लिए, टीजीटी और प्राइमरी टीचर्स के लिए। S C S T, S C S T O B C, sorry S C और एस टी पीडब्ल्यू डी इन लोगों के लिए ज़ीरो रुपीज़ फीस है। ओके, तो आपने ये सब कुछ पढ़ लिया हो तो चेक बॉक्स क्लिक करके और क्लिक here to proceed पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ ऐसा फॉर्म खुलेगा जिसमें आपको सारी अपनी पर्सनल डिटेल्स को फिल करना है, जैसे कि आपका candidate name, father name, mother का नाम और डेट ऑफ बर्थ आपका, यहाँ से आप इस तरीके से नंबर्स चूज़ कर सकते हैं जो भी आपका डेट है, ठीक है। Then gender, identity type, identification number. Okay, identification number में आपके पास पैन कार्ड है, पासपोर्ट है, वोटर आईडी, इनमें से कुछ भी है तो फिल कीजिए। नहीं है आपके पास सिर्फ आधार कार्ड है तो सबसे लास्ट वाला ऑप्शन चूज कीजिएगा, any other valid government identity with photograph. सिर्फ आपके पास आधार कार्ड है तो आप लास्ट वाला ऑप्शन चूज करके इसको फिल कर सकते हैं। यहाँ पर अपने फिर उसके बाद चूज करने के बाद अपना जो आपका आधार कार्ड का नंबर है उसको यहाँ पर फिल कर दीजिएगा। ओके, नंबर ध्यान से फिल कीजिएगा। ओके, देन आपका address, locality, country, state, district, pin code, email address, email और ईमेल एड्रेस ऐसा दीजिएगा जो आप यूज़ कर रहे हो, मोबाइल नंबर भी जो आपका पर्सनल हो, जिससे आपको बाद में इसका वेरिफिकेशन भी होगा, ओटीपी आएगा इस पर। ऑलराइट, तो सारी चीज़ें ध्यान से भरिएगा, ठीक है। फिर से आपको यहाँ पर परमानेंट एड्रेस वगैरह भरना है। फिर लास्ट में आपको आपका पासवर्ड चूज़ करना है, पासवर्ड एक स्ट्रॉन्ग बनाइएगा। फिर सिक्योरिटी क्वेश्चन में जो भी आप इसमें एक कोई अपना सिक्योरिटी क्वेश्चन लीजिएगा और इजी से इसका आंसर फिल कीजिएगा ताकि आपको याद रहे, चाहे तो कहीं आप लिख भी सकते हैं, ठीक है। मैंने which is your favourite book choose किया है। फिर यहाँ पर अपना कैप्चा फिल करके इसको सबमिट बटन पे क्लिक कीजिएगा। ऑलराइट, तो इसके करने के बाद रजिस्ट्रेशन फॉर्म हो जाने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा फॉर्म खुलेगा। तो आप उसके खुलने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि कंप्लीटेड दे रखा हुआ है और दूसरे कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपकी फिल हो चुकी हैं। पर्सनल पे आइएगा। ओके गाइस, तो पहला आपका प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है जिसमें कि आपको रजिस्ट्रेशन करना था, तो रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपका फिल हो चुका है। तो जिसके प्रोसीड करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा विंडो ओपन होगा जिसमें कि आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपका कंप्लीटेड शो कर रहा है। साइड में आपको मोबाइल और ईमेल नंबर जो है आपको वेरीफाई करना है। नीचे कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करके आप आगे की तरफ बढ़ सकते हैं और अपना एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट करेंगे। ओके, तो सामने आपके कुछ इस तरीके का विंडो खुलेगा जिसमें आपको कॉन्टैक्ट डिटेल्स कंप्लीटेड शो हो रही है, बाकी का रेड है क्योंकि आपने अभी फिल नहीं किया। तो पर्सनल डिटेल्स पे क्लिक करके आप उसको फर्दर जो आपका एप्लीकेशन है उसको आप कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो पर्सनल डिटेल्स पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ ऐसा फॉर्म खुलेगा जिसमें आपको सारी ही डिटेल्स आपको फिल करनी, contact name, date of birth, फिर से वही सारी चीज़ें। ओके, तो ये सब फॉर्म में जितनी भी डिटेल्स हैं उसको आप ध्यान से भरिएगा, नेशनैलिटी और ये सारी चीज़ें फिल करने के बाद ये नीचे का फॉर्म है इस तरीके से मैरिट आपका मैरिटल स्टेटस, ओके, विडो हैं या फिर मैरिड या सिंगल जो भी है आप सब कुछ फिल कर दीजिएगा। सिक्योरिटी कोड या सिक्योरिटी पिन कैप्चा फिल करने के बाद प्रोसीड पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा फॉर्म, ये आगे का जो डिटेल्स है, जो आगे की विंडो है वो इस तरीके से ओपन होगी जिसमें कि यस, तो आपको यहाँ से आपको चूज़ करना है कि कौन से पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं और कौन-कौन से स्टेट में आपको सेंटर चाहिए, तो वो आप यहाँ से फिल कर सकते हैं। ओके, तो ये चूज़ कर लीजिएगा आप कि कौन से आप फर्स्ट चॉइस है आपका, सेकंड चॉइस, ये सब फिल करने के बाद। और नीचे क्वेश्चन पूछा है कि हिंदी और इंग्लिश में आपको बोलना आता है यानी प्रोफिशिएंसी है नहीं, तो उसमें येस कर दीजिएगा। ओके, इस तरीके से आप चूज़ करके आगे प्रोसीड कर सकते हैं। और देखिए इस ये आपके सामने ये जो आगे आप ऑप्शंस देख पा रहे होंगे कि प्राइमरी टीचर आपको इसमें चूज़ करना है अगर आप प्राइमरी के लिए फिल कर रहे हैं, ओके। और अगर टीजीटी के लिए चूज़ कर रहे हैं तो उस हिसाब से आप चूज़ कर सकते हैं, ओके। और आप ये स्टेट एग्जामिनेशन सेंटर्स जो है, जो भी आपको लगता है कि आपके आसपास है या फिर जहाँ कहीं भी आप उसका एग्ज़ाम देना प्रेफर करते हैं तो उस पर आप चूज़ करके सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर सकते हैं, ओके। देन नेक्स्ट करने के बाद आपके सामने इस तरीके से फॉर्म खुलेगा जिसमें आपको क्वालिफाइंग एग्ज़ाम और क्वालिफिकेशन डिटेल डालनी है, जिसमें आपसे ये पूछा जाएगा कि आपने जो भी आपने पढ़ाई की है उसको किस डीएलएड किया है या बीएड किया है या बीटीसी किया, जो भी किया है तो उसके बारे में आपको बताना है। तो पास स्टेटस आपका पास्ड ही रहेगा, ठीक है। कौन सी ईयर में पास किया वो भी सिलेक्ट करना है। कोर्स स्ट्रीम नेम, ठीक है, और यूनिवर्सिटी बोर्ड नेम, इसको ध्यान से भरिएगा किस तरीके से आपको भरना है, आपका जो भी यूनिवर्सिटी बोर्ड नेम है, रिजल्ट मोड और सब्जेक्ट। सब्जेक्ट में आप बीएड या फिर डीएलएड डाल दीजिएगा जो भी आपने किया, क्योंकि सब्जेक्ट तो बहुत सारे होते हैं तो आप बहुत सारे इतने सारे सब्जेक्ट आप डाल नहीं सकते एक साथ, ठीक है। तो इसलिए आप वहाँ पर अपना पर्टिकुलर कोर्स डाल दीजिएगा। कोर्स में आप देखिए बीएड के सामने बीएड तो लिख रखा है, आपको समझ में आ रहा है। अगर आपने डीएलएड किया है तो सेकंड वाला चूज़ कीजिएगा, ठीक है। और बीएलएड वालों के लिए जो चार साल का होता है वो लास्ट में ऑप्शन है, ऑलराइट। तो इस तरीके से आप फिल कर सकते हैं। देन उसके आगे इस तरीके से तीस जो नेक्स्ट विंडो खुलेगा वो केवीएस एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स के लिए, अगर आपने केवीएस में पहले कभी काम किया है या नहीं, तो अगर आपने काम किया है तो उसके लिए आप येस कर दीजिएगा और उसकी सर्विस जो भी उसका टाइमिंग है और जो भी डिटेल्स हैं वो फिल करनी पड़ेंगी। सीटेट आपने क्वालिफाई किया है जिस भी ईयर में किया है, येस करके आप वो सारी डिटेल्स को भी फिल कीजिएगा। फिल करने के बाद आपको सिक्योरिटी पिन कैप्चा फिल कीजिएगा। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का विंडो खुलेगा जिसमें आपको यस के KVS एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स के बारे में आपको फिल करना होगा। तो सीटेट की डिटेल्स को आप यहाँ पर फिल कीजिएगा कि आर यू क्वालिफाइड और नॉट, और इस तरीके से आप आगे बढ़ेंगे, आपको उसका रोल नंबर तो फिल करने के बाद जब आप ये फिल कर देंगे सीटेट क्वालिफाइंग ईयर और सीटेट का रोल नंबर, ये सब आप पहले से डिटेल्स जो हैं आप एक जगह पे एकत्रित करके रखिएगा, ठीक है, ताकि आपको फॉर्म भरते समय कोई हड़बड़ाहट ना हो। ऑलराइट, सीटेट का रोल नंबर, जिस भी ईयर में आपने क्वालिफाई किया है, ये सारी चीज़ें। देन लास्ट में सिक्योरिटी पिन और सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा। देन आपके सामने कुछ इस तरीके का फॉर्म खुलेगा जिसमें आपको डॉक्यूमेंट्स आपके अपलोड करने हैं, जिसमें कि सबसे पहले फोटोग्राफ अपलोड करना है। फोटोग्राफ पे चूज़ फाइल पे क्लिक कीजिए और आपके भी कंप्यूटर या फिर फ़ोन में जो भी आपका डॉक्यूमेंट है फोटोग्राफ से रिगार्डिंग वो आप यहाँ से फिल कीजिएगा। JPG फॉर्म में टेन के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। और सिग्नेचर का भी यहाँ पर दे रखा हुआ है, मिनिमम फोर और मैक्सिमम साइज तीस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। चूज़ करने के बाद आप इस तरीके से अपलोड कर दीजिएगा। अपलोड करने के बाद इस तरीके से आपको ब्लू यहाँ पर लिखता हुआ आएगा अपलोडेड डॉक्यूमेंट। ऑल राइट, तो इससे आप समझ सकते हैं कि आपका डॉक्यूमेंट जो है अपलोड हो चुका है। सेव पे क्लिक कीजिएगा और क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का NOTIFICATION आपके सामने आएगा कि अपना फाइनल सबमिट होने वाला है, तो इसलिए आप सब कुछ रिव्यू कर लें, ठीक है। Once you submit will not modify any information. एक बार सबमिट कर देने के बाद कुछ भी मॉडिफाई नहीं हो पाएगा, तो क्लोज कर दीजिएगा, ठीक है। ये एक NOTIFICATION था आपके सामने, ये रिव्यू ऑनलाइन पेज खुल गया जिसमें आपको दिखाया जा रहा है कि आपने जो जो फिल किया है वो आप एक बार चेक कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि ये फाइनल सबमिशन है, इसके बाद कुछ भी नहीं हो पाएगा। तो आप एक बार इसको थॉरली चेक कर लीजिएगा आपने सही फिल किया है या नहीं। ये सारे भी जो बॉक्सेस हैं वो आपको टिक करने हैं कि आपने ये सही सही फिल किए हैं कि नहीं, जिसमें my name, father name, mother name, date of birth, ये सब कुछ आपको चेक कर लेना है, ठीक है। फिर लास्ट में बॉक्स को क्लिक करके सबमिट कीजिएगा। सबमिट करने के बाद आपके सामने लास्ट में ये फॉर्म खुलेगा जिसमें कि आपका दिखाया जाएगा कि सब कुछ कंप्लीट हो चुका है, रजिस्ट्रेशन फॉर्म और आपका एप्लीकेशन फॉर्म और पेमेंट डिटेल सब कुछ ग्रीन दिख रहा है और आपका एप्लीकेशन नंबर दिख रहा है। तो यहाँ से आप कंफर्मेशन पेज पे डाउनलोड कर सकते हैं अपना कंफर्मेशन पेज फ्यूचर रेफरेंस के लिए, जो कि आपको बाद में काम आएगा। इस तरीके से आप अपना पूरा जो फॉर्म है KVS PRT का आप फिल कर सकते हैं। और एक बात, आप ये सोचेंगे कि पेमेंट तो हुई नहीं, तो पेमेंट के लिए, क्योंकि पेमेंट जो होता है पेमेंट में आपको कई सारी चीज़ें जो कॉन्फिडेंशियल रखनी होती है, इसलिए मैंने वो पार्ट को स्किप कर दिया है। पेमेंट के लिए आप खुद भी कर सकते हैं। जब वो आप सेकेंड स्टेप फिल कर लेंगे, जो आपका जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद आपको पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा, तो वहाँ से आप पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। वो भी बहुत ही इजी प्रोसेस है, मैंने उसको स्किप कर दिया है क्योंकि कॉन्फिडेंशियल चीज़ें होती हैं, तो इस वजह से मैंने नहीं उसको शो किया। तो होप सो आप सभी को आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी और पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ऐसे ही न्यू और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए। तब तक के लिए नमस्कार।